Hi guys, good evening all of you. आज हम यह वीडियो उन अभ्यर्थियों के लिए लेकर के आए हैं जो uppcl tg2 का admit card download करने में असमर्थ हो रहे थे। और हाँ, लास्ट जो वीडियो बनाया था मैंने उसमें काफ़ी बच्चों का कमेंट भी आया था कि हम password फॉरगेट नहीं कर पा रहे हैं और फॉरगेट कर रहे हैं तो वो मेल पर जा रहा है, एसएमएस में नहीं आ रहा और मेल उनका ब्लॉक हो गया है या परमानेंटली डिलीट हो गया है। तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे या हम user id भूल गए हैं तो क्या करेंगे, तो इस बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। और यदि आप चाहते हैं इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं या फिर आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब वे अभ्यर्थी जो user id search नहीं कर पा रहे हैं तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दे रहा हूँ कि जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करवा रहे हों या स्वयं कर रहे हों तो जब फॉर्म आपका कम्प्लीटली फुल फॉर्म भर जाता है तो उसके बाद एक एसएमएस आता है और एक मेल आता है। तो एसएमएस में भी आपका एप्लीकेशन नंबर दिया होता है और एक एप्लीकेशन नंबर आपका मेल पे भी जाता है, जो दोनों मेल पे भी सूचना मिलती है और एसएमएस में भी मिलती है। तो यदि आपका मोबाइल चेंज नहीं हुआ है तो आप मोबाइल के मेल में जा कर के और एसएमएस के इनबॉक्स में जा कर के और मेल पर भी आप इनबॉक्स में जा कर के अपने uppcl के रजिस्ट्रेशन को जो एप्लीकेशन नंबर है उसे आप खोज सकते हैं, ढूंढ सकते हैं, जो कि स्टार्ट होता है uppcl T E C two two, इतना आगे का तो मैच करेगा आपका uppcl T E C two two, उसके बाद आगे आपका कुछ भी हो सकता है। तो इस तरह से जो user id है आपके मेल और एसएमएस में आप देख सकते हैं। अगर आपका मेल नहीं है और एसएमएस भी नहीं है तो इसको फिर आप उस समय याद हो कि प्रिंट आउट लिया हो आपने या पीडीएफ डाउनलोड किया हो तो उस फाइल को देखें, हार्ड कॉपी में या सॉफ्ट कॉपी में आपके पास हो तो उससे ढूंढने की कोशिश करें। यदि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो फिर उसके लिए लास्ट ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना है और password को फॉरगेट कैसे करना है या admit card को डाउनलोड कैसे करना है, इसका पूरा मैंने विस्तार से अपनी लास्ट वीडियो में बताया था। तो अब मैं चलता हूं आपको लेकर के कि आपको उन परिस्थितियों में क्या करना है जब आपका एसएमएस नहीं आ रहा है या आप user id भूल गए हैं। जब आपका ये लिंक एक्टिव हुआ था फॉर्म भरते समय, नोटिफिकेशन आया था, उसके बाद फॉर्म भरते समय आप जब क्लिक करते थे तो इस तरह से आपका पेज ओपन होता था। और इसमें आपने ध्यान दिया होगा कि जब आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम आ रही थी फॉर्म भरते समय तो उसके लिए एक हेल्प नंबर दे रखा था, वो सबसे लास्ट में जाके दे रखा है।
हेल्पलाइन नंबर आपका देखो ये दे रखा है और इसमें एक मेल भी दे रखा है। आप इन दोनों की हेल्प लेकर के अपनी इस समस्या को हल कर सकते हैं और इसका ध्यान रखें, ये शाम पाँच बजे के बाद काम नहीं करेगा और सुबह दस बजे से पहले काम नहीं करेगा। यानी कि जब आपको कॉल करना है तो दस, सुबह दस बजे से शाम को पाँच बजे के बीच में ही कॉल करना है और ये भी ध्यान रखना है कि उस दिन कोई छुट्टी ना हो। ये वर्किंग डेज में ही काम करेगा मोबाइल जो नंबर दे रखा है। और इस मेल पे जो भी आपकी समस्या है वो आप मेल पे भी डाल सकते हैं और वहाँ से आपको कोई भी इसका सॉल्यूशन मिलता है तो बहुत आपके लिए पॉजिटिव पॉइंट होगा, क्योंकि आपकी पूरी जो मेहनत की है एग्ज़ाम के लिए वो सब बेकार हो जाएगी अगर आपका admit card नहीं मिलता है तो। क्योंकि जो उत्पादन निगम का tg2 का एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी एक हेल्पलाइन नंबर दिया गया था और काफ़ी बच्चे ऐसे थे जिनकी समस्या थी, तो मैंने उसमें भी बच्चों को ये हेल्पलाइन नंबर दिया था। उसमें से काफ़ी बच्चों को इससे राहत मिली थी और मैंने खुद एक बच्चे का अप्लाई किया था अपने मेल से, इस ऐसे एक उसमें मेल दे रखा था, तो उसके द्वारा उसका जो डिटेल है पूरा वो उसके मेल या एसएमएस में भेजा गया था। सॉरी, उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा, उसमें password फॉरवर्ड करने का जो लिंक था वो लिंक पर क्लिक नहीं हो रहा था, वो दिक्कत चल रही थी, तो उसके लिए कंप्लेंट डाली गई थी मेल पे, तो उनके मेल पे उनका admit card का डिटेल मिल गया था, user id और password. तो इसी प्रकार से आप भी अपनी हेल्प इस हेल्प डेस्क से ले सकते हैं, जिसमें मेल दिया है, एक नंबर दिया है। तो इसके अलावा और भी कोई मुझे जब ऑप्शन मिलता है आपके admit card को डाउनलोड करने के लिए या हेल्प के लिए, तो मैं आपको ज़रूर वीडियो के माध्यम से सूचना दूंगा। लेकिन काफ़ी बच्चे परेशान हो रहे थे, उनके लिए ये मैंने थोड़ा देखा, मुझे याद आया तो मैं आपके सामने इसे लेकर के आ गया। इससे हो सकता है आपकी हेल्प हो, हो पाए। लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि इसको जो है आप कॉल करें तो सुबह दस से और शाम को पाँच बजे के बीच में वर्किंग डेज में ही करें। ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, Share करें, और आप चाहते हैं इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.